नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। मुंह से निकलते ही हर इच्छा होगी पूरी। सत्तर वर्षों बाद 19 नवंबर को कार्तिक पूर्णिमा, चार राशियों की लगेगी लॉटरी। जी हाँ दोस्तों दोस्तों 19 नवंबर दिन शुक्रवार को कार्तिक माह की पूर्णिमा है। इस पूर्णिमा को त्रिपुरारी पूर्णिमा और कार्तिक पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन सभी देवी देवता धरती पर आकर दीपावली मनाते हैं, इसलिए इस दिन को देव दीपावली भी कहा जाता है। इस दिन स्नान करने का विशेष महत्व होता है, क्योंकि इस दिन भगवान विष्णु को मत्स्य अवतार लेकर धरती पर जीवन की रक्षा की थी। इसलिए कार्तिक पूर्णिमा पर स्नान करने से कई जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। इस बार के दोस्तों कार्तिक पूर्णिमा पर कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग कई वर्षों के बाद बन रहे हैं। 19 नवंबर को कार्तिक पूर्णिमा का महापर्व मनाया जा रहा है, जो कि कुछ विशेष राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही शुभ फलदायक रहने वाला है। दोस्तों बता दें कि पूर्णिमा तिथि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी को समर्पित होती है। पूर्णिमा तिथि पर माता लक्ष्मी जी प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं, तो वहीं भगवान विष्णु जी का इस दिन व्रत रखा जाता है और विधि विधान से उनकी पूजा की जाती है तथी तथा अपनी मनवांछित फलों की प्राप्ति के लिए उन्हें पीले पुष्प, पीले फल और पीले वस्त्र अर्पित किए जाते हैं तथा उनके निमित्त पूजा अपने घर में कराए जाते हैं। दोस्तों बताना चाहेंगे कि इस दिन गंगा स्नान और पवित्र नदी में नहाने का विशेष विधान है। दोस्तों बताना चाहेंगे कि भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से कष्टों से इस दिन छुटकारा मिलता है। कार्तिक पूर्णिमा भगवान विष्णु जी के साथ माँ लक्ष्मी जी को समर्पित होती है और इस बार यह पूर्णिमा शुक्रवार के दिन है। और जैसा कि आप जानते हैं कि शुक्रवार माता लक्ष्मी जी का दिन है। जी हाँ, धन की देवी माता लक्ष्मी जी को समर्पित होता है। इसलिए दोस्तों इस बार की इस 19 नवंबर को पड़ने वाली कार्तिका पूर्णिमा के दिन सोने पे सुहागा कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं। और तो वह और तो और दोस्तों 70 वर्षों के बाद ऐसा शुभ महाशुभ संयोग बन रहा है, जिसके कारण कुछ ऐसी राशियां हैं जो कि धन से मालामाल होने वाली हैं और इनके लिए माता लक्ष्मी छप्पड़ फाड़ के धन बरसाने वाली हैं। इसलिए दोस्तों यह पूर्णिमा भगवान लक्ष्मी नारायण की पूजा करने से माता लक्ष्मी और नारायण की इस दिन असीम कृपा प्राप्त होती है। इसलिए कार्तिक महीने की जो पूर्णिमा तिथि आती है शुक्ल पक्ष की, इस दिन आप लक्ष्मी नारायण की पूजा जरूर अपने घर में कराएं ताकि आपके घर में सुख समृद्धि बनी रहे। इस कार्तिक पूर्णिमा पर चंद्र ग्रहण भी लगने जा रहा है, लेकिन यह एक उपछाया चंद्र ग्रहण होगा और भारत में कुछ हिस्सों पर ही दिखाई देगा, इसलिए इसका सूतक कालमान नहीं होगा। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों कि इस कार्तिक पूर्णिमा के दिन कुछ विशेष राशि वाली जातियों के लिए माता लक्ष्मी जी बहुत ही ज़्यादा शुभ फल देने वाली हैं। क्योंकि दोस्तों बताना चाहेंगे कि 19 नवंबर को कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि जो पड़ रही है, इस दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं। जैसा कि शुक्रवार दिन, शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी जी का दिन है, तो वहीं दोस्तों इस दिन चंद्र ग्रहण भी पड़ रहा है, तो वहीं दोस्तों इस दिन कार्तिक पूर्णिमा की तिथि भी है।
तो वहीं दोस्तों, इस दिन सर्वार्थ सिद्धि और और अमृत सिद्धि योग का निर्माण भी हो रहा है, जिसके चलते माता लक्ष्मी जी कुछ विशेष राशि वाली जातों की किस्मत चमकाने वाली है। तो दोस्तों, आइए जान लेते हैं उन भाग्यशाली राशियों के बारे में जिनके ऊपर माता लक्ष्मी और भगवान नारायण की विशेष कृपा दृष्टि बन रही है। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि जो सबसे पहली खुशनसीब राशि है, वो है यहाँ पर मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों 19 नवंबर को कार्तिक पूर्णिमा का महापर्व मनाया जा रहा है और इस दिन आपके बिज़नेस व्यापार में बहुत तेज़ी देखने को मिलेगी। घर में खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा। घर में एक नन्हे से मेहमान का आगमन होगा। संतान प्राप्ति के प्रबल योग बन रहे हैं। माता लक्ष्मी जी कृपा से धन का अंबार अब आपके घर में आएगा, क्योंकि माता लक्ष्मी जी धन कुबेर का धन लुटाने वाली हैं। माता लक्ष्मी जी कदम अब आपके घर में 19 नवंबर दिन शुक्रवार और कार्तिक पूर्णिमा के दिन पड़ने वाला है, जिसके कारण अब आपके सोए हुए भाग्य और रूठी हुई किस्मत भी संवरने वाली है। आपका भाग्य अब सातवें आसमान पर रहने वाला है। मिथुन राशि के जातकों दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे, नए नए अवसर प्राप्त होंगे, बिज़नेस व्यापार में नई उपलब्धियाँ हासिल करेंगे। तो वहीं दोस्तों इतना ही नहीं, बता दें कि आपके करियर में उच्च पद की प्राप्ति और प्रमोशन के योग बनते नज़र आएँगे। कुल मिला के कहा जाए तो कुछ महत्वपूर्ण कार्य बनते करते चले जाएँगे, जिस कार्यों को करने से आपको नई नई उपलब्धियाँ हासिल होगी। दोस्तों बता दें कि अगली यानी जो दूसरी जो राशि आती है वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों, अब आपको दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की होने से कोई नहीं रोक सकता है। यहाँ तक कि लॉटरी सट्टा में भाग्य आजमाएँगे तो दुगना धन लाभ प्राप्त होगा। साथ ही साथ इनकम आय में ज़बरदस्त वृद्धि होगी। बैंकिंग के क्षेत्र में आपको कोई लोन वगैरह मंजूर हो सकता है। तो वहीं दोस्तों बताना चाहेंगे कि रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा। माता लक्ष्मी जी कृपा से अब आपके घर में कुबेर का धन माता लक्ष्मी जी लुटाने वाली हैं। दोस्त बता दें कि ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी के मामले में काफ़ी लकी रहेंगे। कोर्ट कचहरी के मामलों में आपकी विजय प्राप्त होती नज़र आएगी। दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा तो वहीं रिश्तेदारों का आना जाना होगा। और दोस्तों जो अविवाहित जातक है उनके नए रिश्ते हो सकते हैं, शादी विवाह की चर्चाएँ हो सकती हैं। जिन जातकों को अभी तक परेशानी में परेशान थे या फिर किसी कारण से दुख तकलीफ झेल रहे थे, माता लक्ष्मी की कृपा से 19 नवंबर को कार्तिक पूर्णिमा के दिन से बड़ी खुशी खबरी मिलने वाली है। संतान की खुशखबरी मिल सकती है या फिर बिज़नेस व्यापार में कोई महत्वपूर्ण डील के रूप में या फिर नई नौकरी लगने के रूप में मिल सकती है। विदेश की यात्राएँ होंगी, वैवाहिक जीवन शानदार रहेगा, पति पत्नी के बीच संबंध अच्छे होंगे, संतान की तरफ़ से खुशखबरी मिलेगी, धन इनकम में आय में वृद्धि होगी और स्वास्थ्य संबंधी परेशानी से छुटकारा मिलेगा। अब जो दोस्तों बता दें कि अगली यानी जो तीसरी जो राशि आती है वो है यहाँ पर दोस्तों बता दें मेष राशि। मेष राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत बहुत तेज़ी से चमकेगी क्योंकि माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर होने वाली है। इसलिए तो कहा है दोस्तों कि मुँह से निकलते ही हर इच्छा होगी पूरी। सत्तर वर्षों बाद 19 नवंबर को कार्तिक पूर्णिमा के शुभ अवसर पर ये चार राशियों की लगने वाली है लॉटरी। जी हाँ दोस्तों दोस्तों बता दें कि मेष राशि के जातकों, अब आप नए बिज़नेस व्यापार की शुरुआत करेंगे तो आपको दुगना धन लाभ होगा। रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। पार्टनर्स में बिज़नेस व्यापार में लाभ होगा। जीवन साथी आपके बिज़नेस व्यापार में सहयोग देंगे। बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा। तो वहीं पर मान सम्मानित व्यक्तियों का आना जाना आपके घर में हो सकता है। पिताजी के सहयोग से आपको ज़्यादा से ज़्यादा धन प्राप्ति के योग बन रहे हैं। कई महत्वपूर्ण कार्यों को करते नज़र आएँगे। अभी तक आपको सफलता नहीं मिल पा रही थी जिन क्षेत्रों में सफलता कदम चूमती चली जाएगी और नए नए अवसर आपको हासिल होंगे। जो भी निर्णय लेंगे, जो भी कामयाबी आपको मिलेगी, उसका श्रेय ज़रूर आप माता लक्ष्मी जी को देंगे। जी हाँ दोस्तों, अब जो दोस्तों बता दें कि अगली यानी जो चौथी जो राशि है जिसकी लॉटरी लगने वाली है, वो है यहाँ पर दोस्तों बता दें, वो है यहाँ पर कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों, अब आपकी लॉटरी लगने वाली है। 19 नवंबर को कार्तिका पूर्णिमा के दिन कुछ विशेष उपलब्धियाँ हासिल होंगी। विदेश से संबंधित कोई शुभ सूचना मिलेगी। विदेश में नौकरी करते हैं तो लाभ होगा, प्रमोशन के योग बनेंगे तो वहीं बड़ी कंपनियों से आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी। साथ ही यात्रा करते समय अतिरिक्त सावधानी बरतें, यात्रा में आपको लाभ होगा और इसमें आप स्टूडेंट के लिए, विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, कामयाबी से भरा रहने वाला है। इसमें पढ़ाई लिखाई पर आपका फोकस ज़बरदस्त रहने वाला है, कई महत्वपूर्ण उपलब्धियाँ हासिल करेंगे। दोस्तों इतना ही नहीं, आप इसमें काफ़ी ज़्यादा लोकप्रियता हासिल करेंगे। राजनीतिक क्षेत्र में समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी, वाणी पे मिठास आएगी, दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा, रिलेशनशिप में बनते नजर आएंगे, दाम्पत्य जीवन में खुशियाँ तो वहीं प्रेम जीवन में काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्थिति रहेगी। कुछ उपहार स्वरूप कुछ भेंट दे सकते हैं अपने पार्टनर को। तो दोस्तों ये चार राशियां ऐसी हैं जिनकी लॉटरी लगने वाली हैं। ये चार राशियां काफ़ी लकी रहेंगी क्योंकि माता लक्ष्मी जी के इनके ऊपर विशेष कृपा दृष्टि रहेगी। इसलिए तो कहा है दोस्तों कि मुंह से निकलते ही हर इच्छा होगी पूरी। सत्तर वर्षों बाद 19 नवंबर को महा यानी कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन इन चार राशियों को लगने वाली है लॉटरी। तो दोस्तों कमेंट में जरूर लिखेगा जय महालक्ष्मी और वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय महालक्ष्मी।